हालो एबरीबन सभी साथिकों नमस्कार एलक्टॉर्णिस माकाइनिक इस्टडी चैनल में आप लोगों का स्वागत है साथियों हमने एक से लेगे 20 कोश्चन कर लिए यानि दो क्लासे कर लिए प्लेलिस्ट बनी हुई है प्लेलिस्ट को देख लें अगर आपने प्रिविएस वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग एक लोगों ने मुझे कमेंट के असर आपसर मत बोलिए सीधा आंसर दिये जाए ऐसा नहीं है सभी साथियों के लेके चलेगा अगर आप नहीं है तो सपीट बढ़ा के आप देख सकते वीडियो को ठीक है चलिए सभी लोगों को सा कर रही है और आप इस भूक को फॉलो करें कम से कम अगर परचेस करो को साड़े तीन सो रुपए पड़ेगी मैं आपको रोजाना करवा रहा हूं रोजाना करवा रहा हूं आप अपनी कॉंपी में नोट डाउन करिए पीडियाफ टेली के रहां पर अफलोड कर रहा हूं ठीक है चलिए अगर आपको आता है तो आप लोग कमेंट जैसे हम कुश्चन को पढ़ें उसके बाद तुरंत आपको कमेंट करना है ठीक है और इसके हम फैक्ट भी देखेंगे ठीक है चलिए बिजली के काम के दौरान जो निम्न में से एक बिजली के जटके से बचाता है जब बिल्कुल सही इसका सही आंसर जो हो जाएगा एक मिन बिल्कुल सही यानि कि फर्स्ट ओप्सन जो भी लगा रहे हैं ये वाला फर्स्ट ओप्सन ड्राइव बुड वाले सभी साथ हमारे सही हो जाएंगे ठीक है चलिए इसके हम फैक्ट देख लेते हैं ये रहे इसके फैक पर उख्रबी से ही है है मतलब इसको लिए बोला गाजै को इन्साइब इडिय वाले में सबस्होर बड़ी बात ही जी आएटे वाले हिंदी मीडियम वाले रहते हैं तो उनको बहुत दिक्कत आती है अभी आप समझ सकते हो अभी आपको बताएंगे एक बार कि जब 2018 में लोको पालेट की वेकेंसी आई थी उसमें आईटाई वालों से सो सो नंबर में से ती तीस नंबर नहीं आये थे तब उनको दोवारा रजल्ट मतलब उनका निकाला गया था समझ सकते इसलिए आइडिया का क्रेज बहुत अच्छा है अगर आप थोड़ा सा अगर अच्छी से कर लेते हो जो बस तू दूसरा फॉइंट अपने अकॉंप में में लिखिये जो बस तू विद्धुत का कुछ अलक होता है उसमें बिद्धुत धरा प्रवाइद नहीं होती यह बिलकुल वात सही है जो एससे कि हमारे चुभी पैंसिल होती है पैंसिल जबी ग्रसेट होती है उसमें अगर हम लाइट पर टन्था करेत उसमें क्या होगी दारा नहीं वह क्योंकि वह कुछ आलग है ठीक है चलिए इन तीनों पॉइंट को अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए फटापाट स्क्रीन सोट कर लीजिए जिन लोगों स्क्रीन सोट नहीं किया चलिए नेस्ट कोश्चन ये रहा देखू एक मिनट हाँ नेक्स्ट को जूते फेज लाइन अर्थिंग पता ही किसके द्वारा हम इसको जटकों को रोक सकते हैं चलिए कमेंट करेंगे फटापाट जबी लोग सबीए लोग जल्दी से कमेंट करेंगे तो बहुती सांधार तरीके से आप लोग इसका लगाओगे बहुत बढ़िया चलिए नेस्ट कोश्चन ये रहा अब खाँ इनके फैक्ट भी तो देखना पड़ेगा चलिए फटापट कॉंपी में नोट ड़ौन करिए बिद्धुत के उपकडों में प्रेरित निम्न बोल्टेज जिसकी वज़े से धीमा बिद्धुती जटका लगता है बिद्धुत रोधी जीटी का उपयोग कर उनको हम बिद्धुत रोधी उपयोग करके रोका जा सकता है कुचालग होता है कैसे होता है जिससे उसमें धारर या करंट नहीं बैता यससे हमें कोई जटका भी नहीं लगता है चलिए चलिए जिसरा प्योंट लिग्राइप लोग ज़िए नहीं लेकले अगर द Hindus सकते हो यह एसके जहाब पॉब्लिक के जना है यह ध्यान रखना इलेक्ट्रीजियन एसके जहाब हो गए यह चलिए इसको हम पीडियाफ को टेलीग्राम प्रप्लेट कर देंगे स्रेडी एकी आग को कैसे बुझाया जाना चाहिए जो हमारी स्रेडी एकी आग होती हैं उनके किसके द्वारा सुच बंद करके पानी फेक कर आग पर तेल डालकर या उड़े फ्यूज को बदलकर भाई साब एक बात बताईए स्रेडी एकी जो आग लगेगी अगर हम उसमें तेल फेंकेंगे लकड़ी अगर तेल लकड़ी है काग जैन में अगर आग लगी होगी इसके उपर हम तेल फेंकेंगे तो क्या होगा आग बढ़ जाएगी तो सी गलत हो जाएगा डी भी हमारा गलत हो जाएगा अगर फ्यूज उड़ जाएगा हम फ्यूज बदल देंगे जितने भी लोग बी आंसर इसका लगा रहे हैं बिलुकुल सही आप लोगों का सही आंसर माना जाएगा बहुती सांदर और गजब तरीके से आप लोग बी आंसर इसका लगा रहे हैं बहुत बढ़िया चलिए next question देख लेते हैं अब इसका आम तोलगा फैक्ट भी देखेंग स्रेडी एक ही आग को पानी फैक कर बुलाया मतलब बुझाया जाना चाहिए यहां पर थोड़ा सा मिश्टे गए ठीक है चलिए कोई देखकत नहीं स्रेडी एक ही आग जो होती है लकड़ी कागज कपड़ा जूट आदी में लगी होती है और यह सभी के सभी हमारे स्रेडी एक ही अंतरकत आती है और मैंने आपको बताया था आग लगने के लिए आग लगने के लिए इंधन चाहिए उस्मा और आकसी है यह सभी हमारे होनी चाहिए यह संयुक्त दूरूप से होना चाहिए और जल युक्त अगनी शामन यंतरके में वायुदाब के साथ जर्भरा र आता हूँ ज्यादा से ज्यादा 25 मिनट की बस अगर आप इसको आसानी से देख से और रिवीजन करते हैं प्रतिश्ठानों के लिए किस प्रकार के अगनी शमन का वियूग करना चाहिए हमें किसका प्रियूग करेंगे तो आप बोलेंगे शंग्रहित दाप जलपूरित प्रकार का या गैस कर्टेज जलपूरित प्रकार का फॉर्म प्रकार का या फिर हैलोजन प्रकार का चलिए कमेंट करेंगे फटा फट ये कोशन मैंने करवा दिया है सभी लोग कर देंगे इसका शभी लोग इसका अंसर लगा देंगे यह की GAMRC यानि की यह राजिस्थान उसमें जैपर मेट्रो में यह कुशन पूछा गया था चलिए बताइए आप लोग कितने लोग इसका शही अंसर लगाते हैं बहुती सांदार और गजब तरीके से आप लोग डी आंसर लगा रहे हो कौन सा डी आंसर तो आपका यह कुश्चन बिलुकुल सही माना जाएगा डी आंसर वाले हमारे सभी साथी सही हो जाएंगे ठीक है चलिए आगे देख लेते हैं इसके हेक्ट जल्दी से अपनी कौपी में नौट डान करते चलिए विद्धुत आग उपकड जो पैते सानों के लिए हैलोजन परकार के अपनी शमन का उभीयो करना चाहिए हैलोजन के अगनी शमन का प्रियोग बिजली के लगने वारे आग को अगनी शमन के अंत्र मुक्ता चार प्रिकार के होते हैं अगनी शमन करते हैं तो आपको दिक्कत है क्यूंकि अगर हो सकता है इंसे कोशन पूछ लिया जाए तो फिर क्या करोगी तो दिक्कत है कॉपी में नोटडान करती चले ठीक है चलिए उम्मीद करता हूं आप लोगे स्क्रीन सोट कर लिया होगा और अपनी कॉपी में फटाफट नोटडान कर लिया होगा चलिए next question देखते हैं पुनर जीवन यह हम कहा सकते हैं पुनर जीवन की सबसे अधिक कारगर विधी कौन सी है अगर एक्जाम में पूछ लिया जाए तो प्रबड़ पुनर जीवन यह हम कहा सकते हैं मुह से नाक पुनर जीवन या हम कह सकते हैं होलगर नील सन्विदी या मुह से मुह पुनर जीवन सबसे बेस्ट सबसे कौन सी रहेगी वो हमें बताने हैं चलिए देखते हैं कितने लोग सही आंसर करते हैं हुण और नेग्स हो ऊंदुफ छल देकि कितने लोग सही आँसर इसका लगाते हैं तो बिल्कुल सही इतनी भी लोग लगा लगी पुनरजीवन के सबसे चाहिए करगर जो होती है मुह से मुहह में मतलब हवा देना हो attent यहrit चरण होता है घ्रम जब मुझने कपरा लग रहते हैं फिर बढ़ा देते मूह से स्वास देते शास किरिया कि लोगुप्रीय सर्टम सबसे मतर्प कैसे सब्सक्राइब बढ़ विदऄ मुह से मुह में हवा लुक एक आगे यह रहेगा इस विद्वी से रोगों उर्जु होता रोगी होता रोगी को वायु की अधिक मातरा प्राप्त होती है हो जाती है और जिससे क्या होता उसके जीवित हो जाता है और जीवित होने के उसके बहुत चांज रहते हैं यह वाद ध्यान रखना है जब भी कभी किसी व्यक्ति को अगर लाइट पगड़ ले तो सबसे पहले उसके पीड थपाना चाहिए धीरे-ध मारना चाहिए चाती पर धालकाल कमारना चाहिए और नहीं तो डारेक्ट क्या करें उसके मुँपे महीन सा कप्ला रखके उसको तुरंत मुह से मुहावा दें जिससे की रोगी जोगा उसको आराम मिलेगा और जी उठेगा अगर व्योस हो जाता है ठीक है चलिए आगे 6.20 into this पे गाट 24 जूल वह हां जूल और 1.6 into this पे खात माइनश की 19 जूल और माइनश की 24 जूल पता यह जल्दी सभी लोगो कमेंट करेंगे इसका सही आंसर आप लोग क्या लगाओगे देखतें कितने लोग इसका सही आंसर लगाते हैं लगाए है आप लोग जल्दी से तो यह आपका सही आंसर हो जाएगा ठीक है चलिए इसके फैक्ट देख लेते हैं कॉंपी में नॉट डान कर लो सबसे पहले 1EV वराबर 1.6 इंटू 10 पेगात की माइनस की 19 जूल होता है क्या होता है 10 पेगात माइनस की 19 जूल होता है ठीक है चलिए अब एक पर याद रखनें दूसरा पोइंट ये लिख लिए Electron Volt उर्जा की एक आई है Electron Volt किसकी उर्जा की इक आई है ये भी आप अपने कॉंपी में लिख लिए अब एक वोइंट इसको और लिख लिए गतित उर्जा कि वह मात्रा जो एक इलक्ट्रोन द्वारा निर्वात में एक बोल्ट का देवांतर पार करने में प्राप्त की जाती है ठीक है यह वाद ध्यान रखना अब एक बोल्ट वरावर कितना होता है एक बोल्ट वरावर एक जूल प्रतिकूलाम होता है क्या होता है ए प्रति कुलाम होता है ठीक है चलिए आगे देख लेते हैं यह कोश्चन बार बार आ रहा है बार बार इसलिए यह कोश्चन बहरी वहरी एंपोर्टेंट है यह सुरू टैक्नी सीन में भी यह कोश्चन पूशा गया था पुनर जीवन की किस विदी से वायू आधिक मातरा को र लगाएंगे भी आंसर मुह से मुह के विदी इससे क्या होता है रोगी को अधिक मातरा में इसको स्वास मिलती है वायू मिलती है ठीक है भी आंसर इस दा राइट आंसर हो जाएगा चलिए इसके फैक्ट भी देख लेते हैं फैक्ट यह रहे फटाफट इसका फैक्ट आप पहले तो यह लिख लो जीवन पुनर जीवन में मुह से मुह के विदी इसे वायू की अधित मातरा रोगी को मिल जाती है या दी जाती है दूसरा फैक्ट आपनी कॉपी में फटाक से लिखिए क्रतिम स्वास करिया कि लोग प्रिय लोग प्रिय भी है और सरलतम विदी कौन कर देते पीठ के बढ़ लेटा देते पीठ के मुह पर साफ करके उसका मूँ साफ कर देते और खुला करके इसमें महीन कपडा रखके मेंये आपको बताया था और नाग बंद करके मुह से बल पूरो हवा भरते है इस विदी से रोगी वायु की अधिक मातरा प्राप्त हूती जिस से कि हुए जीवित हो जाता है था चड़िए जपी इसको स्क्रीण सट कर लोगी और अपने कौम meglio में नोट डान कर लेना है ठीक है चलिए यह मैं फिर कह रहा हूं यह मैं सोलूसन जो करवा रहा हूं एसके जाए एलेक्ट्रीसियन जो की फ़स्ट बुक नहीं है यह दू-30 अंसक्रिट है काफी मोटी कोश्चन है मतलब भुक है ठीक है काफी मोटी भुक है साड़े-300 की भुक है मैं सीधी सी आपको बताऊंगा चलिए नेश कोशन यह रहा नेश कोशन जल दिस सब्ली करेंगे चलिए आप लू करिए कार करते समय कोई व्यक्ति विद्धुत के संपर्क में आ जाए तो तुरंत निम्न में से क्या करेंगे व्यक्ति का हाथ पकड़कर उसे विद्धुत दार से दूर खीचेंगे बिलुकुल गलत हमको भी करेंट लग जाएगा उसे असपतार ले जाएगे बिलुकुल गलत चिकसा को तुरंत फोन करेंगे बिलुकुल गलत सबसे पहले फर्ष्ट जो ऑप्सन रहेगा वो अमारा ये रहेगा लकडी की छड़का उप्योग करके उसे अलग करेंगे बांक की बाद क्या होगा उसके बाद देखेंगे अगर अलग ही नहीं करोगे तो तब तक तो वो निपट जाएगा यानि मर जाएगा इस बाद को आप लोग ध्यान रखना है चलिए कोशन है कार करते समय कोई व्यक्ति विद्दुत की संपर्ख में आ जाए तो तुरंद निवन में से क्या करेंगे ये डी आंसर इसका हो जाएगा चलिए अब इसके फैक्ट देख लेते हैं देखिए, फैक्ट यह है, देखिए, कार करते समय कोई व्यक्ति विद्दुत के संपर्ख में आज आए, तो तुरंद लकडी की सायता से क्याव करेंगे, उसको अलग कर देंगे, ठीक है, उसको अलग कर देंगे, सुकी लकडी विद्दुत कुछ अलग होती है, वास सभी जा फैक्ट इसलिए क्या हो जागा, इसका सही अंसर हो जाएगा, चली नेक्शोशन देख लेते हैं, जल्दी सिनका इसक्रेंट कर लिए, चली ये राख क्वेश्चन, चली फटापट कमेंट करेंगे, चली तेल पेंट आदी में लगने वाली आग स्रेड़ी वर्ग में आती ह तो आप लोग बोलेंगे सर जितनी भी हमारी यह लिक्ट वाली होती है वो सभी कि सभी क्लास B के अंतर गदाती है और क्लास A के अंतर कर लकड़ी की आती है ठीक है क्लास C गैस के अंदर दाती है क्लास D बिद्धुत लगे पदार्थ में आग लगती है उसमें आती है ठीक है तो इसका राइट अंसर ए अंसर हो जाएगा चलिए इसके फैक्ट भी देख लेते हैं हम लोग फैक्ट है हमारा तेल पैंट आज से लगने वाली क्लिए स्रेडी एक के अंतर दाती है और आग चार प्रकार गोती है अब चारों मैं अच्छे से आपको बता दे रहा हूँ एक्जाम में एक भी कुश्चन छोड़े के नहीं आना है देखिए चलिए फैक्ट सबसे पहले स्कीन सॉट कर लिजिए पहला फैक्ट अगर लिए काउपि में लिख ले यो तो जल्दी से लिखिए स्रेडी ए आग जो होती है लकडी कागज कपड़ा जूट आदी में लगी आग होती है स्रेडी बीकी जो होती है जुलन सील जितने भी हमारे लुकड वाले होती है वो सभी स्रेडी बीके अंतर आती है जितने भी हमारे गैसे वाली होती है वो स्रेडी सीके अंतर आती है स्रेडी डीके अंतर जो बिजली के तारों प्रमबान बुक है चलिए तीस नंबर कोश्चन केलविन की SI unit क्या है केलविन की SI unit क्या सभी लोग जल्दी से comment करेंगे फटा फट जल्दी से बिल्लकुल सही answer क्या हो जाएगा आप लोग बोलेंगे केलविन की SI unit होती है तापकरम होती है यह होती है एक दम सही answer इसका C answer right answer हो important question है यह सभी important है आप लोग पनी कॉपी में not down कर लें तो बेस्ट रहेगा आप लोगों के लिए और जो ते तीप्रत है की unit जो SI unit उटती है वो भी candle होती है और समय की SI unit second होती है क्या होती है समय की SI unit second होती है जल्दी से इन question को screenshot कर लिजिए जल्दी सभी लोग और उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने इन question को किया होगा तीस तक हमने आपको करवा दिये ऐसे ही रोजाना आपको इसी time पर हमारी वीडियो आप लोगों को मिलेगी सभी साथियों से उम्मीद करूँगा इस वीडियो को जितना हो सके share कर देना आपके जितने भी यह दोस्तों जो DRD UP, PCL, ALP के त्यारी कर रहे हैं उन तक यह वीडियो शेर कर देना चैनल पर नहीं है अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो जल्दी से चैनल को subscribe कर लो साथ में उसके जो वैल आकने घंटी उसको all पर press कर लो आप जब भी all पर घंटी दबाऊगे तो ही हमारी वीडियो हमने क्लासे स्टार्ट कर दी हैं और हमारी क्लासें वो भी स्टार्ट हो रही है थेंकि पर वाचिंग जैहिंद जैवारत